ओम शान्ती आज बाब के 5 नवंबर के महावा क्य हैं? बाबा ने कहा मीठे बच्चे ड्रामा की स्रेश्ट नौलेज तुम बच्चों के पास ही है तुम जानते हो ये ड्रामा हू बहू रिपीट होता है प्रश्ण है प्रवर्ती वाले बाबा से कौनसा प्रश्ण पूछते हैं? बाबा उन्हें क्या राय देते हैं? उत्तर है कई बच्चे पूछते हैं बाबा हम धंदा करें? बाबा कहते बच्चे धंदा भल करो लेकिन रॉयल धंदा करो ब्रामन बच्चे छीची दंदा, शराव, सिग्रेट, बीडी आधी का नहीं कर सकते क्योंकि इनसे और ही विकारों की खीच होती है ओम शान्ती रूहानी बाप, रूहानी बच्चों को समझा रहे हैं अब एक है रूहानी बाप की श्रीमत, दूसरी है रावन की आसूरीमत, आसूरीमत बाप की नहीं कहेंगे, रावन को बाप तो नहीं कहेंगे न, वह है रावन की आसूरीमत, अभी तुम बच्चों को मिल रही है इश्वर्यमत कितना रात दिन का फरक है बुद्धी में आता है इश्वर्यमत से दैवी गुन धारन करते आए हैं ये सिर्फ तुम बच्चे ही बाप द्वारा सुनते हो और कोई को मालूम नहीं पढ़ता है बाप मिलते ही हैं संपती के लिए रावन से तो और ही संपती कम होती जाती है इश्वर्यमत कहां ले जाती है और आसूरीमत कहां ले जाती है ये तुम ही जानते हो आसूरीमत जब से मिलती है तुम नीचे गिरते ही आते हो नई दुनिया में थोड़ा थोड़ा ही गिरते हो ग पिर चड़ना कैसे होता है यह भी तुम बच्चे समझ गए हो अभी श्रीमत तुम बच्चों को मिलती है फिर से स्रेष्ट बनने के लिए तुम यहां आए ही हो स्रेष्ट बनने के लिए तुम जानते हो हम फिर स्रेष्ट मत कैसे पाएंगे अनेक बार तुमने स्रेष्ट मत स उंच पद पाया है, फिर पुनरजनम लेते लेते, नीचे गिरते आए हो, फिर एक ही बार चड़ते हो, नमबर वार पुर्शार्ट अनुसार तो होते ही हैं, बाप समझाते हैं, टाइम लगता है, पुर्शोतम संगम युग का भी टाइम है ना, पूरा एक्यूरेट, ड्राम बड़ा एक्यूरेट चलता है, और बहुत वंडरफुल है, बच्चों को समझ में बड़ा सहज आता है, बाप को याद करना है, और वर्शा लेना है, बस परंतु पुर्शार्ट करते हैं, तो कईयों को डिफिकल्ट भी लगता है, इतना उंचते उंच पद पाना, कोई थोड़े ही हो सकता है, बहुत सहज बाप की याद और सहज वर्शा बाप का है, सेकंड की बात है, फिर पुर्शार्ट करने लगते हैं, तो माया के विघन भी पढ़ते हैं, रावन पर जीत पानी होती है, सारी स्रश्टी पर इस रावन का राज्य है, अभी तुम समझते हो हम योगबल से रावन पर हर कल्प जीत पाते आए हैं, अब भी पार रहे हैं, सिखलाने वाला है, बेहद का बाप, भक्ती मार्ग में भी तुम बाबा बाबा कहते आए हो, परन्तु पहले बाप को नहीं जानते थे, आत्मा को जानते थे, कहते थे, चमकता है ब्रकुटी के बीच में अजब सितारा, आत्मा को जानते हुए भी बाप को नहीं जानते थे, कैसा विचित्र ड्रामा है, कहते भी थे, हे परम्पिता परमात्मा याद करते थे, फिर भी जानते नहीं थे, ना आत्मा की उक्युपेशन को, ना परमात्मा की उक्युपेशन को पूरा जान बाप ही खुद आकर समझाते हैं, बाप बिगर कब कोई रियलाइज करा न सके, कोई का पार्ट ही नहीं, गायन भी है, इश्वर्य संप्रदाई, आसूरी संप्रदाई और दैवी संप्रदाई है बहुत सहज, परंतु ये बातें याद रहें, इसमें ही माया विगन डालती है बुला देती है, बाप कहते हैं, नंबरवार पुर्शार्ट अनुसार याद करते करते, जब ड्रामा का अंत होगा, अर्थार पुरानी दुनिया का अंत होगा, तब नंबरवार पुर्शार्ट अनुसार राजधानी स्थापन हो ही जाएगी, शास्त्रों में ये बात कोई समझ ना सके गीता आदी से तो इसने भी बहुत पड़ी है ना अब बाप कहते हैं इसकी कोई वैल्यू नहीं परंतु भक्ती में कनरस बहुत मिलता है इसलिए छोड़ते नहीं तुम जानते हो सारा मदान पुर्शार्थ पर है धन्दा आदी कोई का रॉयल होता है कोई का छीची धन्दा होता है शराब बीड़ी सिग्रेट आदी बेचते हैं ये धन्दा तो बहुत खराब है शराब सब विकारों को खींचती है किसको शराबी बनाना ये धन्दा अच्छा नहीं बाप राय देंगे युक्ती से ये धन्दा चेंज कर लो नहीं तो उच्पद पा नहीं सकेंगे बाप समझाते हैं इन सब धन्दों में है नुकसान बिगर अविनाशी ग्यान रत्नों के धन्दे के भल जवारात का धन्दा करते थे परंतु फाइदा तो नहीं हुआ न करके लखपती बने इस धन्दे से क्या बनते हैं बाबपत्रों में भी हमेशा लिखते हैं पदमा पदम भाग शाली सो भी 21 जन्मों के लिए बनते हैं तुम भी समझते हो बाबा कहते बिलकुल ठीक है हम सो ये देवी देवता थे फिर चक्र लगाते लगाते नीचे आते हैं स्रिष्टी के आदी मद्य अंत को भी जान गए हो नौलिज तो बाप द्वारा मिली है परंतु फिर देवी गुण भी धारन करने हैं अपनी जांच करने हैं हमारे में कोई आसूरी गुण तो नहीं है ये बाबा भी जानते हैं हमने अपना ये शरीर रूपी मकान किराए पर दिया है ये मकान है ना इसमें आत्मा रहती है हमको बहुत फकुर रहता है भगवान को हमने किराए पर मकान दिया है ड्रामा प्लैन अनुसार और कोई मकान उनको लेना ही नहीं है कल्प कल्प ये मकान ही लेना पड़ता है इनको तो खुशी होती है ना परन्तु फिर हंगा मा भी कितना मचा ये बाबा हसी कुड़ी में कब बाबा को कहते हैं बाबा आपका रत बना तो हमने इतनी गाली खानी पड़ी बाबा कहते हैं सबसे जास्ती गाली मुझे मिली अब तुम्हारी बारी है ब्रम्हा को कब गाली मिली नहीं है अब बारी आई है रत दिया है ये तो समझते हैं ना तो जरूर बाब से मदद भी मिलेगी फिर भी बाबा कहते हैं बाप को निरंत याद करना इसमें तुम बच्चे इनसे भी जास्ती तीखे जा सकते हो क्योंकि इनके उपर तो मामला बहुत है भल ड्रामा कहकर छोड़ देते हैं फिर भी कुछ लैस चरूर आते हैं ये बिचारे बहुत अच्छी सर्विस करते थे ये संग दोश में खराब हो गए कितनी डिस्सर्विस होती है ऐसा ऐसा काम करते हैं लैस आ जाती है उस समय ये नहीं समझते कि ये भी ड्रामा बना हुआ है ये फिर बाद में खयाल आता है ये तो ड्रामा में नूंद है ना माया अवस्था को बिगाड देती है तो बहुत डिस्सर्विस हो जाती है कितना अबलाओं आदी पर अत्याचार हो जाते हैं यहां तो खुद के बच्चे ही कितनी डिस्सर्विस करते हैं उल्टा सुल्टा बोलने लग पड़ते हैं अभी तुम बच्चे जानते हो बाप क्या सुनाते हैं कोई शास्तरादी नहीं सुनाते अभी हम शिरीमत पर कितना स्रेष्ट बनते हैं, आसूरीमत से कितना ब्रष्ट बने हैं, टाइम लगता है ना, माया की युद्ध चलती रहेगी, अभी तुम्हारी विजय तो जरूर होनी है, ये तुम समझते हो, शांती धाम, सुख धाम पर हमारी विजय है ही, कल्प कल्प हम विजय पाते आए हैं, इस पुर्शोतम संगम युग पर ही इस्थापना और विनाश होता है, ये सारी डिटेल तुम बच्चों की बुद्धी में है, बरोबर बाप हमारे द्वारा इस्थापना करा रहे हैं, फिर हम ही राज्ज करेंगे, बाबा को ठैंक्स भ मैं भी इस ड्रामा के अंदर पार्ट धारी हूँ, ड्रामा में सबका पार्ट नूधा हुआ है, शिव बाबा का भी पार्ट है, हमारा भी पार्ट है, ठैंक्स देने की बात नहीं, शिव बाबा कहते हैं, मैं तुमको श्रीमत दे, रास्ता बताता हूँ, और कोई बताने सक जो भी आए बोलो सतो प्रदान नई दुनिया स्वर्ग थीना इस पुरानी दुनिया को तमो प्रदान कहा जाता है फिर सतो प्रदान बनने के लिए दैवी गुण धारण करने हैं बाप को याद करना है मंत्र ही यह है मन मना भव मध्या जी भव बस ये भी बताते हैं मैं सुप्रीम गुरू हूँ तुम बच्चे अभियाद की यात्रा से सारी स्रश्टी को सदगती में पहुँचाते हो जगत गुरू एक शिव बाबा है जो तुम को भी श्रीमत देते हैं तुम जानते हो हर पांच हजार वर्ष बाद हमको ये श्रीमत मिली है चक्र फिरता रहता है आज पुरानी दुनिया है कल नई दुनिया होगी इस चक्र को समझना भी बहुत सहज है परंतु ये भी याद रहे जो कोई को समझा सके ये भी भूल जाते हैं कोई गिरते हैं तो फिर सारा ग्यान आदी सारा खतम हो जाता है कला काया माया ले लेती है, सब कला निकाल, कला रहित कर देती है, विकार में ऐसे फस जाते है, बात मत पूछो, अभी तुमको सारा चक्र याद है, तुम जनम जनमांतर वैशाले में रहे हो, हजारों पाप करते आए हो, सबके आगे कहते हो, जनम जनम के हम पापी हैं, हम ही पहले पुन्या आत्मा थे, फिर पाप आत्मा बने, अब फिर पुन्या आत्मा बनते हैं, ये तुम बच्चों को नौलिज मिल रही है, फिर तुम औरों को दे, आप समान बनाते हो, गरस्त व्यवहार में रहने से, फरक तो रहता है न, वे इतना नहीं समझा सकते हैं, जितना तुम परंतु सब तो नहीं छोड़ सकते हैं, बाप खुद कहते हैं, गरस्त व्यवहार में रहते, कमल फूल समान बनना है, सब छोड़ कर आवें तो इतने सब बैठेंगे कहां बाप नौलिजफुल है वे कुछ भी शास्तरादी पढ़ते नहीं ये शास्तरादी पढ़ा था मेरे लिए तो कहते हैं God Father is नौलिजफुल मनुश्य ये भी जानते नहीं है के बाप में क्या नौलिज है अभी तुमको सारी स्रश्टी के आदी मद्य अंत की नौलिज है तुम जानते हो ये भक्ती मार्ग के शास्तर भी अनादी है भक्ती मार्ग में ये शास्तर भी जरूर निकलते हैं कहते हैं पहाड तूट गया फि ये तो ड्रामा है न, शास्तरादी ये सब खतम हो चाते हैं, फिर अपने समय पर वही बनते हैं, हम पहले पहले शिव की पूजा करते हैं, यह भी शास्तरों में होगा न, शिव की भक्ती कैसी की जाती है, कितने शिलोक आदी गाते हैं, तुम सिर्फ याद करते हो, शिव ग्यान का सागर है वह अभी हमको ग्यान दे रहे हैं बाप ने तुमको समझाया है ये स्रिष्टी का चक्र कैसे फिर्टा है शास्त्रों में इतना लंबा चोड़ा गपोड़ा लगा दिया है जो कभी समर्ती में आ भी न सकें तो बच्चों को अंदर में कितनी खुशी होनी च चाहिए बेहद का बाब हमको पढ़ाते हैं गाया भी जाता है इस्टूडेंट लाइफ इस दे बैस्ट भगवानु वाच मैं तुमको ये राजाओं का राजा बनाता हूं और कोई शास्त्रों में ये बातें हैं नहीं उंच ते उंच प्राप्ती है ही यह वास्तव में कर्व की सदगती करते हैं भल स्थापना करने वाले को भी गुरू कह सकते हैं परन्तु गुरू वह जो सदगती करे ये तो अपने पिछाडी सबको पार्ट में ले आते हैं वापिस ले जाने के लिए रास्ता तो बताते नहीं बरात तो शिव की ही गाई हुई है और कोई ग शिव और शंकर को मिला दिया है कहां वै सुक्षम वतनवासी कहां वै मूल वतनवासी दोनों एक हो कैसी सकते ये भक्ती मार्ग में लिख दिया है ब्रह्मा विश्णु शंकर तीन बच्चे ठहरे ना ब्रह्मा पर भी तुम समझा सकते हो इनको एडॉप्ट किया है तो ये शिव बाबा का बच्चा ठहरा ना उच ते उच है बाप बाकी ये है उनकी रचना कितनी ये समझने की बाते हैं अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादक का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी बाप दादक को याद प्यार गुड मॉर्निंग नमस्ते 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 ज धारना के लिए मुख्य सार है अविनाशी ग्यान दत्नों का धंदा कर 21 जन्मों के लिए पदमा पदम भागिशाली बनना है अपनी जांच करनी है हमारे में कोई आसूरी गुण तो नहीं है हम ऐसा कोई धंदा तो नहीं करते जिससे विकारों की उत्पती हो याद की यात्रा में रह सारी सृष्टी को सदगती में पहुचाना है एक सत्गुरु बाप की श्रीमत पर चल आप समान बनानी की सेवा करनी है ध्यान रहे माया कभी कला रहित ना बना दे वर्दान है बुराई में भी अच्छाई का अनुभव करने वाली निश्चे बुद्धी बेफिकर बात्षा भव सदा ये स्लोगन याद रहे कि जो हुआ अच्छा हुआ अच्छा है और अच्छा ही होना है बुराई को बुराई के रूप में ना देखे लेकिन बुराई में भी अच्छाई का अनुभव करे बुराई से भी अपना पाठ पढ़ ले कोई भी बात आए तो क्या होगा ये संकल्प ना आए लेकिन फोरण आए कि अच्छा होगा बीट गया अच्छा हुआ जहां अच्छा है वहां सदा बेफिकर बात्षा है निश्चे बुद्धी का अर्थ ही है बेफिकर बात्षा स्लोगन है जो स्वयम को वे दूसरों को रिगार्ड देते हैं उनका रिकॉर्ड सदा ठीक रहता है अच्छा आज का अव्यक्त इशारा है सेवा की सफलता का साधन निर्मानता है निर्मान बन जुकना ये कोई छोटा बनना नहीं है लेकिन सफलता के फल संपन बनना है बुद्धी जो भी निर्ने करे वे श्रीमत के अनुकूल हो श्रीमत के सिवाई और कोई बात बुद्धी में ना आई बुद्धी में सदा बाबा की सम्रती हो तो आटोमेटिकली जज्जमेंट सत्य और सफलता वाली होगी अच्छा ओम शान्ती